उर्पी का जो यूनिफॉर्म हिजाब का इशू चल रहा है दस तारिक को दस फिबरेट 2022 को एक हाई कोट से एक इंट्रिम और पास हुआ है उस इंट्रिम और को क्या पास होने के बाद डिपार्टमेंट्स की मीटिंग्स हुए और उसके बाद बहुत सारे कन्फीजन पैदा ह हुए और कोई इपार्टमेंट्स को भी कन्फीजन पैदा होते हैं और गवर्मेंट्स क्या होते हैं हाई कोटों का नाम लेकर आप लोगों को बगार की मतलब की आपको परिशान कर दें तो मैं इस वीडियो के जरीए आप लोगों को ऑडर के बारे में क्लैरिफिकेशन दे है तो सरिफ उसी कॉलेजों में एक अपली के बल होगा तो इस जैसे उनने बूल दिया इसका मतलब क्या है कि ऑडर का एफेक्ट सरिफ और सरिफ पी यू गौर्वर्मेंट कोलेज में होगा क्यों की प्यू गवर्मेंट कोलेज के अंदर ही सीडीजी का प्रोविजन है कॉल इसमें जो अभी रिलिजियस सिंबल इसमें उनना हिजाब को भी एक इंपलूट किया है उसमें रिलिजियस सिंबल में सारे रिलिजियस सिंबल हो चाहे हिजाब हो और भी रिलिजियस सिंबल रहे तो अगर आप कोई परिशान कर रहा है तो आप उसके बारे में बोल सकते है इसी सिंबल रहे तो उसको सिर्फ और सिर्फ classroom के अन्दर can that's classroom के अन्दर मतलब college के इन्दर सकते हैं वोग playground वी जा सकते हैं असेमली मीटीं मी जा सकते हैं गलास लेने के ताइम में इसम्मिफिशन है कि अलबता यह सुर्व का clarification है और इसमें सुप्र लोग कुछ कर सकते हैं उसके लिए भी हम लोग कोशिश कर रहे हैं मगर इस order को आप समझेए शर्फ और शर्फ एप्लिकेबल government PU college में है ना ही school वालों के उपर applicable है ना ही degree colleges के उपर है और कोई भी अगर आपको इसके लिए परिशान करें तो government इसके order की copy अल्रडी online में बहुत सर्क्लेट होगी order copy लेके रखिये उसके last pair में clear से लिखा है जिस colleges में CDC ने inform किया है अगर CDC है तो CDC will work only in respect of PU college school के लिए भी नहीं और degree college के लिए जजा कर लाँ